कोप से इस साल सबसे ज्यादा नुकसान अंगूर उत्पादकों को हुआ है। बता दें, इससे न केवल उत्पादन में गिरावट आई है बल्कि अंगूर की गुणवत्ता भी खराब हुई है। वहीं जिसके बाद किसानों ने किशमिश बेचना शुरू कर दिया है। किशमिश उत्पादन बढ़ाने पर जोर भी दिया गया है, लेकिन पिछले साल की तुलना में किशमिश के उत्पादन में भारी गिरावट आई है। हालांकि कीमतों के अच्छे रहने से किशमिश उत्पादकों को राहत भी मिली है। वहीं कारोबारियों का कहना है कि त्योहार और शादियों के कारण किशमिश की मांग बढ़ी है, जिससे कीमतों में कुछ सुधार भी हुआ है। वहीं मौजूदा मांग और कीमतों के साथ अंगूर उत्पादकों को राहत मिली है। प्रदेश में इस साल एक लाख साठ हजार टन किशमिश का उत्पादन हुआ है। किसान अब कीमतों में और बढ़ोतरी का इंतजार भी कर रहे हैं। जिस तरह जलवायु परिवर्तन ने अंगूर के उत्पादन को प्रभावित किया है, उसी तरह तूफानी हवाओं और चिलचिलाती गर्मी के कारण किशमिश का उत्पादन भी प्रभावित हुआ है। वहीं किशमिश का उत्पादन सबसे अधिक सोलापुर, सांगली, नासिक और कर्नाटक के कुछ राज्यों में किया जाता है। इस साल उत्पादन प्रक्रिया दिसंबर में शुरू हुई थी, लेकिन कई महीनों से बेमौसम बारिश और तेज हवाओं के कारण किशमिश का उत्पादन प्रभावित हुआ है। वहीं गुणवत्ता गुणवत्तापूर्ण किशमिश का उत्पादन नहीं होने से किसानों को अपेक्षित दर नहीं मिल पा रही है। ऐसी विपरीत परिस्थितियों में अंगूर उत्पादकों को इस किशमिश का समर्थन मिला है। वहीं हालांकि उत्पादन में गिरावट के बावजूद कीमतों में कोई तेजी बढ़ोतरी नहीं हुई है, लेकिन कीमतें इतनी कम नहीं है जिससे किसानों को थोड़ी राहत भी मिले। वहीं फिलहाल किशमिश बनाने की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। वहीं बता दें कि एक लाख साठ हजार टन किशमिश का उत्पादन हो चुका है। एक तरफ जहां औसत से कम किशमिश का उत्पादन हुआ है, वहीं दूसरी तरफ मौजूदा त्योहार और शादियों के चलते किशमिश की मांग ज्यादा हुई है। वहीं चूंकि अगली बता दें सांगली, तसगांव और पंढरपुर के बाजारों में ये पंद्रह सौ टन किशमिश बिक चुकी है, इसलिए व्यापारी निकट भविष्य में मांग में और वृद्धि की भविष्यवाणी भी कर रहे हैं। इसलिए हम अंगूर से हुए नुकसान की भरपाई कर रहे हैं और किसानों को उम्मीद है कि किशमिश की पैदावार और भी आगे बढ़ेगी। ये है कि तो ये थी बात किशमिश में के दाम जो है वो राज्य के प्रमुख बाजारों में बिक रहे हैं। वहीं पहले नवंबर की किशमिश ये एक सौ साठ से दो सौ बीस रुपए प्रति किलो है, जबकि दूसरे नवंबर की ये एक सौ दस से एक सौ पचास रुपए और कम गुणवत्ता वाली किशमिश जो है वो दस से साठ रुपए प्रति किलो पे ये बिक रही है। बता दें कि उम्मीद है कि भविष्य में मांग और बढ़ेगी और कीमतों में सुधार और देखने को किशमिश के मिल सकता है। तो ये थी बात किशमिश की। बता दें किशमिश उत्पादन में कमी के बावजूद भी मांग में ये इजाफा देखने को मिला है और अच्छी कीमत से किसान भी अब खुश हैं। तो बड़ी खबर में आज बस इतना ही, लेकिन और बड़ी अपडेट्स के लिए आप बने रहिए मार्केट टाइम्स टीवी के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।